Good morning friends, how are you? I think all are fine. So PRT का रिजल्ट जब तक नहीं आता है, जो बच्चों के माइंड में डिप्रेशन है वो बढ़ता जा रहा है। क्यों? क्योंकि एक बार ये हो जाता है कि कम से कम एक बार कंफर्म हो जाए कि कितने स्कोर वाले को इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए, कितने को नहीं करनी चाहिए। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका 130 प्लस स्कोर है और वो भी इंटरव्यू की प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे हैं। तो कह रहे थे कि मैम एक आइडिया सा दे दो जिससे कि हमें मिल जाए इन्फॉर्मेशन कि इतने के बच्चों को करनी चाहिए और इतने रहने, क्योंकि देखो कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका स्कोर 120 है, 125 है, 128 है। तो इस टाइप जो बच्चे, क्योंकि पीजीटी और टीजीटी की आपने देखी ही होगी कि कितनी हाई Cutoff गई है, तो उसको देखने के बाद जो पीआरटी वाले हैं उनको भी ये हो गया है कि आपकी Cutoff भी इतनी हाई जाएगी और जिससे आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। लेकिन उनका और आपके कई ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इफ़ेक्ट करते हैं आपकी आंसर की को, आपकी Cutoff को, जो कि इतनी हाई नहीं जाने देंगे। और वो क्या रीज़न है उन सभी को इसमें डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। तो सबसे मेन और सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर तो आपकी आंसर की का ही है। क्यों? क्योंकि रिवाइज आंसर की अभी आई नहीं है और ना ही शायद आएगी, क्योंकि पीजीटी और टीजीटी के लिए इतना सारा ज़्यादा ट्राई किया गया कि रिवाइज आंसर की डाली जाए ताकि जो है इन्फॉर्मेशन मिल सके कि कैंडिडेट्स को कि कितना स्कोर उनका बनता है, लेकिन रिवाइज्ड आंसर की नहीं दी गई है। तो पीआरटी वालों के साथ भी सेम ऐसा ही होने वाला है। रिवाइज्ड आंसर की आपकी बहुत ही मुश्किल है, यानी कि ये मान के चलो कि आएगी ही नहीं। तो और जो आपकी आंसर की है उसमें इतनी सारी कम से कम भी टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस की एरर थी, वो अलग-अलग शिफ्ट के बेस पे डिपेंड करता है। तो जिन बच्चों के, और उसके साथ-साथ सेकंड फैक्टर है आपका नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। तो जो हार्ड शिफ्ट में था, हार्ड शिफ्ट में जो बच्चा था उनके जो है स्कोर इंक्रीज होंगे और उसके साथ साथ जब रिवाइज्ड आंसर की आएंगी तो आपकी टेन टू फिफ्टीन आपका जो स्कोर है वो इंक्रीज होके ही आएगा। तो जिन कैंडिडेट्स के वन वन टेन स्कोर है, अगर वो हार्ड शिफ्ट में है तो टेन मार्क्स आप ये मान के चलो वन ट्वेंटी, और अगर आपका नॉर्मलाइजेशन की वजह से चार पाँच नंबर इंक्रीज हो जाते हैं तो वन ट्वेंटी फाइव प्लस मान के चलो, तो आपका जो स्कोर है वो काफ़ी अच्छा बन जाता है। तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और जिन बच्चों के अच्छे स्कोर हैं, अच्छे स्कोर का मतलब है कि जिनके भी वन हंड्रेड से अबो हैं, या फिर एक बार उसको डिस्कस कर लेते हैं अलग-अलग कैटेगरी के अकॉर्डिंग कि हमारे अकॉर्डिंग क्या Cutoff जा सकती है, ठीक है। तो जैसा कि हमने बता ही दिया कि आपकी नॉर्मलाइजेशन का फैक्टर भी इफेक्ट करेगा, उसके साथ साथ जो आपके आंसर की है उसमें रॉन्ग क्वेश्चंस है वो भी इफेक्ट करेगा। और दूसरा आपका बीएड वाला मामला कि अगर बीएड वाले कैंडिडेट्स, क्यों? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंक्लूड किए गए हैं, अगर उनको उनकी उनके साथ में फैसला नहीं आता है तो जेबीटी वालों की जो आपकी Cutoff है वो बहुत ही कम जाएगी। ठीक है, तो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले एक बार जो है Cutoff का मामला जान लेते हैं कि क्या कुछ होगा। देखो, ये पहले ही बिल्कुल जो डाटा है उसको एनालाइज करके उसके बाद ही बनाई गई है ये आंसर आपकी Cutoff. तो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा इस जो ऑफिशियल आंसर की आएगी उससे ज़्यादा गैप आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो घबराने की, सबसे पहले तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो बच्चे बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं तो टेंशन लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ना तो आप इससे इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर पाओगे, कोई बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्थ ख़राब करने के अलावा। ठीक है, तो सबसे पहले तो बीटीसी वर्सेस बीएड दोनों चीज़ों के फैक्टर्स को लेके चलेंगे कि अगर बीएड के इंक्लूड किया जाता है तो क्या होगा और अगर ओनली बीएड को बाहर निकाल दिया जाता है तो क्या Cutoff होगी। ठीक है, तो टोटल आपके जो है कैंडिडेट्स, क्योंकि जो आपने आरटीआई लगाई थी उसके बेस पे आपको पता चल ही गया होगा कि पाँच लाख सत्तानवे हज़ार चार सौ चवालीस टोटल कैंडिडेट्स हैं आपके पीआरटी में जिन्होंने कि ये एग्ज़ाम दिया है, जिसमें से चार लाख के करीब आपके बीएड वाले कैंडिडेट्स हैं। यानी कि डाटा आप ये देख के चलो कि अगर बीएड वाले बाहर निकल जाते हैं तो पीआरटी वाले यानी जेबीटी वाले या फिर आपके सिर्फ और सिर्फ one lakh ninety seven thousand यानी कि करीब दो लाख आपके कैंडिडेट्स बचते हैं जेबीटी वाले। और जो आपकी वैकेंसी है उसके बेस पर कम से कम भी ट्वेंटी थाउजेंड्स आपके जो है कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो अगर बीएड के पक्ष में फैसला आता है तो Cutoff हाई जाएगी, और अगर बीएड के पक्ष में फैसला नहीं आता है और जो फैसला है वो आपका ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को, क्योंकि कोर्ट में जो है इस चीज़ का फैसला ले लिया गया है, लेकिन अभी तक इसको क्या रखा गया है कि इस चीज़ को अभी तक declare notification नहीं आया है, लेकिन जो फैसला है वो कोर्ट ने कर दिया है। अब ये देखना होगा कि क्या कुछ इसका, और इसी चीज़ का वेट कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो पीजीटी और टीजीटी की क्योंकि इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी जो है पीआरटी की जो आपका रिजल्ट से लेट होने की वजह हो सकता है कि एक बार इनका हो जाए उसके बाद आपका होगा। ठीक है, तो बहुत सारे फैक्टर्स थे जो कि इफेक्ट डाल रहे हैं। एक बार Cutoff देख लेते हैं कि क्या कुछ होने वाली है। तो सारे डाटा को एनालाइज करके कि बीएड वालों को अगर इसके अंदर डाला जाता है तो क्या Cutoff रहेगी, बीएड वालों को निकाला जाता है तो क्या Cutoff रहेगी।
तो ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही किया गया है ताकि जो आपकी कन्फ्यूजन है कहीं ना कहीं, जो ये बच्चे ये सोच रहे हैं कि 150 प्लस जाएगी, 140 प्लस जाएगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपके बीएड वाले कैंडिडेट्स को बाहर किया जाता है तो अगर आपका स्कोर 180 है तो आप अपने स्कोर को अच्छा मान सकते हो, 180 टू 122 जनरल कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस की 170 टू 140, ओबीसी की आपकी 112 टू 140 रहेगी और आपकी एससी की 110 और जो एसटी है वो 100 प्लस 105 के बीच में आपके अगर स्कोर है। क्यों? क्योंकि देखो 10 नंबर तो आपकी आंसर की के अकॉर्डिंग ही बढ़ने हैं। जब आपकी रिवाइज्ड आंसर की आएगी ना तो 10 स्कोर तो आपका अपने आप ही इंक्रीज हो जाएगा अगर उन्होंने वो क्वेश्चंस रिवाइज्ड आंसर की में आपके, क्योंकि डायरेक्ट जो है आंसर बिल्कुल रॉन्ग दिए गए थे, ठीक है। और जो हैंडीकैप्ड है, क्योंकि बार बार वही बात है, वही इन चीज़ों को भूल जाते थे तो मैसेज आते थे कि मैम आपने हमारे बारे में तो कुछ बताया ही नहीं, ठीक है। तो 90 प्लस अगर आपके स्कोर हैं तो द बेस्ट रहेगा। और अगर बीएड वालों को इसके अंदर किया जाता है इंक्लूड तो आपकी जो Cutoff है वो थोड़ी सी हाई चली जाएगी। जो जनरल कैटेगरी के हैं वो 125 प्लस चले जाएंगे, ठीक है। और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हो तो 120 प्लस चले जाएंगे। आपकी ईडब्ल्यूएस से 120 प्लस, ओबीसी से 180 प्लस, एससी से 115 प्लस जाने के चांस हैं और एसटी से 110 प्लस जाने के चांस हैं। तो 5 5 नंबर आप इंक्रीज मान के इसमें चल सकते हो अगर बीएड को ऐड किया जाता है तो। बहुत ही ज़्यादा ये फैक्टर इसके ऊपर इफ़ेक्ट डालेगा आपका बीएड वाला कि इसको बाहर निकाला जाता है या ऐड किया जाता है। और कई कैंडिडेट्स ये कह रहे थे जिन्होंने बीएड नहीं कर रखी कि मैम इनको निकालना चाहिए, और जिन्होंने बीएड कर रखी है मैम हमें या तो पहले ही जो है बता देना चाहिए था कि इनको ऐड नहीं किया जाएगा, और बाद में इस तरह का जो डाउट है वो नहीं होना चाहिए था। इस तरह का जो केस है या फिर जो भी कुछ फंक्शन है वो ऐसा नहीं होना चाहिए था। रूल रेगुलेशन आपके जो है, आपका जो एग्ज़ाम होता है उससे पहले ही बने हो तो द बेस्ट है। ये बात बिल्कुल ठीक है। तो हम जो है बीएड के फेवर में नहीं है कि बीएड को ऐड करना या ना करना, वो देखो गवर्नमेंट का काम है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ यही एक रिक्वेस्ट रहती है कि अगर कोई भी वैकेंसी निकालो आप, चाहे टीचिंग की हो या किसी भी डिपार्टमेंट्स की, तो जो रूल रेगुलेशन है वो पहले ही देख लेने चाहिए कि क्या रूल है, क्या होना चाहिए। उसके बाद अगर डिसीजन लेते हो तो कैंडिडेट्स पर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है इसको सिर्फ वही जान सकता है जो प्रिपरेशन करता है। क्योंकि जो बीएड वाले कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पीआरटी की अच्छी तैयारी की है, अच्छा स्कोर लिया है, और अगर उनको बाहर निकाला जाता है तो उनके दुख को सिर्फ वही समझ सकता है। और जो कैंडिडेट्स जेबीटी वाले हैं वो एक दो नंबर से अगर रह जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं ये दोष डालेंगे कि बीएड वालों को अगर बाहर निकाल दिया जाता तो हम तुम्हारा सिलेक्शन हो जाता। लेकिन किसी के ऊपर इस चीज़ का कोई फैक्टर नहीं पड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो, हाँ, बीएड वाले कहीं ना कहीं इस चीज़ को गलत ज़रूर लेके जा सकते हैं, क्योंकि जो रूल रेगुलेशन है अगर भर्ती से पहले निकाले जाते तो द बेस्ट रहता। तो इसमें माइंड पे ज़रूर इफेक्ट पड़ता है।
लेकिन जिनका ये स्कोर है जो कि हमने बता दिया है, अगर आप इस कैटेगरी से हो तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कह रहे थे कि मैम जितना पास आ रहा उतनी घबराहट बढ़ती जा रही है। तो देखो ये सब मानते हैं कि एक बार अगर आंसर की आ जाती, ऑफिशियल आंसर की आ जाती तो आपका कंफर्म हो जाता। और इसीलिए हमने ये वीडियो डाली थी ताकि सब चीज़ों को एनालाइज करते हुए, ये नहीं है कि हमने सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही बना दी, जी नहीं, बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, उसके साथ साथ जो डाटा कलेक्ट किया था उसके बेस पे जो है ये आ, कहीं ना कहीं आपकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो यही रहने वाली है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि बहुत सारा जो है एफर्ट किया जा रहा है ताकि आपकी जो कन्फ्यूजन है उसको दूर किया जा सके। और जो बच्चे इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं द बेस्ट है, और जो नहीं कर रहे हैं वो भी अपना करने लग जाओ, क्योंकि बहुत जल्द ही आपका भी रिजल्ट्स आने वाला है। और उसके साथ साथ फिर आपको बहुत ही कम टाइम मिलेगा, जिससे कि फिर आपको ये हो जाएगा जैसे कि एग्ज़ाम में हुआ था कि भाई अच्छी प्रिपरेशन नहीं कर पाए, हंड्रेड परसेंट अपना नहीं दे पाए, तो इंटरव्यू में आप अपना अच्छा स्कोर ज़रूर रखना ताकि जो आपका यहाँ पे कमी है वो आप वहाँ पे जाके कंप्लीट कर सको। So thank you again and please like, share and subscribe my channel. Thank you.